इस समय हम उसी कैंपस के अंदर हैं जहां पर भ्रष्टाचार की इमारत है। आप देख सकते हैं कि यहां पर जो लोग रह रहे हैं वो यहां से जाने की तैयारी कर रहे हैं, सेल्फी ले रहे हैं बिल्डिंग के साथ। आइए उन्हीं से बात करते हैं, पूछते हैं, क्योंकि ये परिवार यहीं रहता है। क्या नाम है आपका भाई साहब?
मेरा नाम है रोहित सयाल।
रोहित जी, यहीं रहते हैं आप?
हाँ जी हाँ जी, यहीं पर मैं, मैं रहता हूँ। 2011 से हम लोग यहीं पर रह रहे हैं बेसिकली। हाँ जी।
जब इस कॉम्प्लेक्स के अंदर या सोसाइटी के अंदर आपने मकान लिया था, क्या सोचा था और क्या हो रहा है?
हाँ हाँ। हाँ वही बेसिकली हम लोगों ने बहुत अच्छे नीयत से लिया था घर यहाँ पर, बट फिर आगे आगे हम लोगों ने देखा कि ये बिल्डिंग जैसे खड़ी होती गई बेसिकली, तो काफ़ी मतलब इन टर्म्स ऑफ क्लाइमेट और धूप और वो सब में रुकावट आने लग गई बेसिकली। और हमें ऐसे लगा कि ये तो हमारा ही लैंड है यहाँ पर, एंड इतनी बड़ी बड़ी इमारत यहाँ पर खड़ी हो गई है। तो हमारे आर डब्ल्यू ने इसके लिए कोर्ट केस फाइल करा था। 2014 में हम लोगों ने जीता एक कोर्ट केस। उसके बाद फिर आगे अपील डाली थी सुपरटेक बिल्डर ने, एंड फिर आगे हम लोगों ने इसमें सुप्रीम कोर्ट में हमने लड़ाई करी इसके ऊपर बेसिकली। एंड uh, फिर हम लोगों ने कोर्ट केस ये जीता था और फिर ये ऑर्डर आया इसको डिमोलिश करने का।
तो आप समझिए, यहाँ पर एक अलग तरीके का परसेप्शन है।
बहुत गाड़ी।
जब बिल्डर की बात होती है, मतलब पावरफुल आदमी, भ्रष्ट आदमी, हर तरीके से सिस्टम पर कब्जा करने वाला आदमी, बिल्डर का मतलब ये होता है। और ये बिल्डिंग उसी का सबूत है। इस तरीके की बिल्डिंग अगर खड़ी हो जाती है तो इसका मतलब है प्रशासन के लोग मिले हुए हैं, नोएडा अथॉरिटी के करप्ट ऑफिशियल्स मिले हुए थे। 26 लोगों को कहीं ना कहीं उसकी सजा भुगतनी पड़ रही है। और लेकिन अगर बिल्डर की बात करें तो क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ, क्योंकि बिल्डर को जेल के अंदर होना चाहिए। इस तरीके का काम किया गया और उसके बाद यहाँ पर रहने वाले लोग परेशान हो रहे हैं और एक बड़ी एजेंसी लगाई गई है जो विस्फोटक के जरिए इसको उड़ाएगी। आइए पूछते हैं, यहाँ पर और भी लोग हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम रुचि सयाल है और हम 2011 से इस सोसाइटी में रह रहे हैं।
रुचि जी, इतने लंबे समय से आप रह रही हैं, एक लंबी लड़ाई लड़ी गई, जो कानूनी लड़ाई, कानूनी दांव पेच हुए, उसके बाद अभी बिल्डिंग गिराई जा रही है, क्या कहेंगे?
मैं तो इसको एक विजय के रूप में देखना चाहती हूँ। जिस तरह दशहरे में रावण को जलाया जाता है, मैं तो उसी तरह से देखना चाहती हूँ, क्योंकि ये बहुत लंबी लड़ाई थी हमारी आर डब्ल्यू आर रेजिडेंट्स के लिए। बिकॉज आप देख सकते हैं कि यहाँ रहने वाले एस्टर टू एस्टर थ्री के जो रेजिडेंट्स हैं, उनका धूप धूप, हवा सब कुछ ब्लॉक किया जा चुका है। इसके बिल्डर ने ये भी नहीं सोचा कि कभी अगर कोई इमरजेंसी आती है, फायर की ज़रूरत है, एम्बुलेंस की ज़रूरत है, तो 9 मीटर के डिस्टेंस में ना एम्बुलेंस ना फायर, कुछ भी किसी भी रेजिडेंट की सेफ्टी के बारे में नहीं सोचा और केवल अपने प्रॉफिट के बारे में उसने सोचा। तो मैं तो एक इसको एमराल्ड कोर्ट की विजय की तरह देखती हूँ और मैं ये देखती हूँ, मैं बहुत गर्व महसूस करती हूँ कि हमारे आर डब्ल्यू ए ने ये लड़ाई छोड़ी नहीं एंड सत्यमेव जयते, अंत में हमारी विजय होगी।
सत्यमेव जयते, सत्य की विजय होती है। एक छोटा बच्चा भी हमारे साथ है। बेटा, क्या समझते हैं? मम्मा ने कहा कि ये तो रावण का दहन हो रहा है, क्या कहेंगे?
कि ये जो बड़ा अभी टावर है वो अभी तक गिरना चाहिए क्योंकि अभी तक ये सेफ्टी मतलब ये जो बड़ा टावर है अभी तक ये अभी होना नहीं चाहिए था और ये बिना परमिशन के बहुत बड़ा बनाया गया था और हमने पहले इसमें ही लिया था पर हमने फिर सोचा कि और इसमें कुछ सेफ्टी भी नहीं है हमारी।
तो आप समझिए, एक छोटे बच्चे को भी ये चीज़ पता चल चुकी है कि इस तरीके की इमारतें किस तरीके से नुकसानदायक हो सकती हैं। उसको पता है इसमें सेफ्टी नहीं है। एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, देश के अलग अलग जगहों पर जो बिल्डर्स हैं इसी तरीके की बिल्डिंग्स खड़ी करते हैं। पहले प्रॉमिस कुछ करते हैं, बाद में कुछ करते हैं और प्रशासन भी उसके साथ खड़ा हो जाता है। लेकिन इस बार जो कोर्ट का हथौड़ा चला वो ऐसा चला कि ये बिल्डिंग खिलौने की तरह टूटेगी, निश्चित तौर पर टूटेगी और ये पूरा देश देखेगा, पूरा विश्व देखेगा। Siddharth NewsStation, Noida.